हेलो फ्रेंड्स, हमारे यूट्यूब चैनल खाना खजाना में आज आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ मटर पुलाव की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही आसान है, आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। तो आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो। मटर पुलाव बनाने के लिए हमें दो कप चावल चाहिए। इसको हम अच्छे से धुल करके पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे। देखिए हमने इसे धुल लिया है। अब इसको हम पंद्रह मिनट के लिए ऐसे छोड़ देंगे। उसके बाद हम गैस पे कढ़ाई रखेंगे। कढ़ाई को गर्म होने देंगे। जब कढ़ाई हमारी गर्म हो जाए तब उसमें हम दो चम्मच तेल डालेंगे। हमने सरसों का तेल लिया है, आप कोई भी तेल ले सकते हैं। दो छोटी इलायची डालेंगे। एक इंच दालचीनी का टुकड़ा डालेंगे। चार से पाँच लौंग लेंगे। दो तेज़पत्ता, इन सबको थोड़ी देर चटकने देंगे। उसके बाद हम इसमें जो चावल रखे थे उसको डालेंगे। इनको अच्छे से भुनना है। इसमें एक कप हम मटर लेंगे। इनको पाँच मिनट तक अच्छे से फ्राई करेंगे। पाँच मिनट हमने इसे फ्राई कर लिया। देखिए हमारे चावल फ्राई हो चुके हैं। अब हम गैस पे कुकर रखेंगे, उसमें चार कप पानी डालेंगे। पानी जब गर्म हो जाए तो हमने जो चावल फ्राई किए हैं उनको डालेंगे। चावल में पानी को डालने के लिए हम आपको बता दें, जिस बर्तन या कप से हम चावल लेते हैं उसका दोगुना पानी डालना होता है। हमने दो कप चावल लिया था, इसलिए हमने चार कप पानी इसमें डाला है। अब हम कुकर को बंद कर देंगे और इसमें दो सीटी आने, जब दो सीटी आ जाए तो हम गैस को बंद कर देंगे। इसमें दो सीटी आ गया था और मैंने गैस को बंद कर दिया था और इसकी सीटी को खुद ही निकलने दिया है। आइए मैं इसे खोल के आपको दिखाती हूँ। देखिए हमारे मटर पुलाव रेडी हो गए हैं। हम इन्हें अब गर्मा गर्म सर्व करेंगे। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन ज़रूर दबाएँ।